हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब लोग। आज मैं आपके लिए लाई हूँ सबसे सस्ता और सबसे बढ़िया घरेलू नुस्खा आपकी स्किन से कालापन और डलनेस को हटाने के लिए, आपकी स्किन से ब्लेमिशेस को दूर करने के लिए, आपकी स्किन से पिगमेंटेशन को ख़त्म करने के लिए और आपकी स्किन को ग्लोइंग और चमकदार बनाने के लिए, पहले से बेहतर बनाने के लिए ये gora hone ka tarika आपको ज़रूर पसंद आएगा। ये जो मैं सॉल्यूशन आपको बता रही हूँ, कोई इसमें केमिकल नहीं है। घर बैठे ही आप इसे आसानी से बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए भी आपको चीज़ें घर पर ही बड़ी आसानी से मिल जाएंगी। आपको कहीं भी मार्केट भी नहीं जाना पड़ेगा। ये सभी टाइप की स्किन को सूट करता है। 16 साल से लेकर 80 साल तक के लोग इसे लगा सकते हैं, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो, इसे कोई भी यूज़ कर सकता है और अपनी स्किन को पहले से बेहतर बना सकते हैं। इसको कैसे बनाना है और इसको कैसे लगाना है ये सब मैं आपको बताऊंगी, इसलिए वीडियो को कंप्लीट ज़रूर देखिए। इससे आपकी स्किन कुछ ही दिन के यूज़ से बहुत ही ज़्यादा स्मूथ, बहुत ग्लोइंग, बहुत ही फ्रेश और ब्राइट लगने लगेगी। डलनेस आपके चेहरे से गायब हो जाएगी। तो चलिए फ्रेंड्स, इसको मैं बताती हूँ आपको ये कैसे बनाना है। सबसे पहले आपको लेना है मिल्क। मिल्क आप कच्चा भी ले सकते हैं या फिर उबला भी ले सकते हैं। अगर आप उबला हुआ ले रहे हैं तो फ्रिज में रखकर बिल्कुल ठंडा लेना है, और अगर कच्चा दूध ले रहे हैं तो इसे ऐसे ही यूज़ कर सकते हैं। आप चाहें तो मिल्क पाउडर भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पर कच्चा दूध यूज़ करूँगी। दूध के अंदर लैक्टिक एसिड होता है जो आपके पोर्स को टाइट करेगा, पोर्स को श्रिंक करेगा। ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स की प्रॉब्लम को दूध की क्लींजिंग बहुत ही अच्छे से दूर करती है। कच्चे दूध से चेहरे की jhurriya और झाइयाँ भी दूर होने लगती हैं। यहाँ पर आपको लेना है 2 चम्मच कच्चा दूध यानी कि Raw Milk. दोस्तों क्वांटिटी ध्यान से देखना और आपको भी उतना लेना है जितना मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ, ताकि रेमेडी परफेक्टली वर्क करे और परफेक्टली तैयार हो। अगली चीज़ आपको यहाँ पर लेनी है वो है शहद। शहद एंटीऑक्सीडेंट का खजाना है और इसमें बहुत सारे विटामिन्स और मिनरल होते हैं जो आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा ब्राइट और बेहतर बनाते हैं। साथ ही शहद में एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं जिससे चेहरे पर जल्दी से jhurriya नहीं आती हैं। इसमें आपको लेना है 1 चम्मच शहद। शहद से आपके चेहरे पर बहुत ही ज़्यादा ग्लो आएगा और जितनी भी चेहरे पर टैनिंग होती है वो भी दूर हो जाती है। बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे होते हैं शहद को इस्तेमाल करने से। धूप से झुलसी हुई स्किन को, सनबर्न को और टैनिंग को ठीक करता है। अब आपको यहाँ पर तीसरी चीज़ लेनी है besan. जी हाँ दोस्तों, besan यानी कि ग्राम फ्लोर। besan के फ़ायदे तो आप सभी अच्छे से जानते ही होंगे। besan किसी भी स्किन के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। सांवलेपन को दूर करने से लेकर आपके चेहरे को सुंदर बनाने तक ये बहुत ही ज़्यादा असरदार होता है। 1 चम्मच आपको यहाँ पर besan लेना है। इसके बाद आपको लेनी है यहाँ पर हल्दी। जो आप घर में हल्दी खाते हैं, हल्दी यूज़ करते हैं, वही आपको यहाँ पर लेनी है। यहाँ पर हल्दी आपको 1 चुटकी लेनी है। इसके बाद आपको इसे अच्छे से मिला लेना है। दोस्तों मैंने यहाँ पर सारी चीज़ें घर की ही यूज़ की हैं, आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। ये सारी की सारी चीज़ें आपको घर पर ही मिल जाएंगी।
और कहते हैं कि जो भी चीज़ें आप खा सकते हो वही चीज़ें आप अपने चेहरे पर यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, मैं आपको वही चीज़ें बताती हूँ जो आपके लिए फ़ायदेमंद होती हैं, जिनका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। कच्चा दूध, शहद, बेसन और हल्दी, इन सभी चीज़ों से बहुत ही दमदार स्किन वाइटनिंग सॉल्यूशन बनकर तैयार होगा। ये देखिए फ्रेंड्स, ये अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं आपको बताती हूँ इसे कैसे लगाना है। इसको अपने चेहरे पर अच्छे से लगाइए। इसको आप अपने चेहरे पर, गर्दन पर, जहाँ पर भी आपका कालापन है, आप इसे अच्छे से लगा सकते हैं। जब ये आपके चेहरे पर अच्छे से लग जाए तो इसे 15 से 30 मिनट तक ऐसे ही लगाकर छोड़ देना है और उसके बाद में आपको नॉर्मल पानी से वॉश कर लेना है। फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर किसी भी फेस वॉश की ज़रूरत नहीं होगी। ये इतना बढ़िया सॉल्यूशन बनकर तैयार हुआ है। एक बार के इस्तेमाल से ही आप इसका रिजल्ट पा सकते हैं। ये मैंने खुद ही यूज़ किया हुआ है। इसको ऐसे ही वॉश कर लेना है, फिर ऐसे ही सो जाना है। रात को सोने से पहले आप इसे लगाइए। अगर आप इसे दिन में लगा रहे हैं तो 15 से 30 मिनट तक ऐसे ही लगा कर रखिए। उसके बाद आपको पानी से वॉश कर लेना है और जो भी आपको फेस वॉश वगैरह यूज़ करना है तो वो 4 से 5 घंटे के बाद में यूज़ करना है। लेकिन मैं ये प्रेफर करती हूँ कि आप इसे रात में ही यूज़ करें। रात में यूज़ करने से ये आपका नुस्खा अच्छे से वर्क करेगा और इसका आपको बेहतरीन रिजल्ट मिल सकेगा। इससे हफ्ते में 3 से 4 बार ज़रूर इस्तेमाल करिए, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, आपको फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। ये घरेलू नुस्खे टाइम तो लेते हैं लेकिन असर ज़रूर दिखाते हैं, इसलिए रेमेडी पर विश्वास रखिए आप। I am sure कि आपको इस रेमेडी का ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। अब मैं आपसे मिलूंगी जल्दी ही अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.